हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू से एजुकेशनल चैनल मैं आज आपको फ्यूचर की थर्ट टाइप फ्यूचर पर्फेक्ट टैंस करवाने जा रही हूं तो टाइप्स मैंने आपको पहले करवा दी तो फ्यूचर पर्फेक्ट टैंस की डेफिनिशन है तो इसमें क्या होता है फ्यूचर पर्फेक्ट टैंस जो है वो हम यूज करते हैं कि हमारा कोई भी काम है जो आने वाले समय में कम्प्लीट होने वाला है उसके लिए यूज करते हैं कि आने वाले समय में वो क्या हो जाएगा कम्प्लीट हो जाएगा कोई भी और काम होने से प की हैं I shall have played he she will have played तो जैसे मैंने आपको पहले will shall के बारे में तो बताया ही था मतलब क्या है कि जो will have है वो क्या है कोई भी singular plural he she कुछ भी हो उसके साथ लगता है और सिर्फ I और वही के साथ क्या होता है shall have use होगा और इसमें जो main verb है उसकी third form use होगी तो इसमें क्या है जैसे first example I shall have played तो I के साथ क्या लगा है shall have और साथ में जो main verb है उसकी third form लगी है तो next slide में मैंने इसकी आपको और भी example दे रखी हैं जिससे आप इसे अच्छी तरह से समझ सकते हैं तो आगे जो है इसकी simple है जैसे मैंने आपको दियो यह example he will have performed prayer first example second they will have bought laptops तो मैंने जैसे आपको काफी example दे रखी हैं जिससे आप इसे अच्छी तरह से समझ सकते हैं सबसे पहले इसमें क्या आता है subject जैसे first example he उसके बाद helping verb will have और उसके बाद main verb की third form जैसे performed है और last में object prayer तो next slide में मैंने आपको इसकी negative type बताई हुई negative हमारे जो not वाले sentence होते हैं तो इसमें क्या होगा कि जो हमारा not है वो क्या होगा हमारा जो भी हम यूज करते है helping verb will have, shall have उसके बीच में आएगा जैसे first example है he will not have performed prayer तो इसमें क्या है पहले subject आएगा फिर helping verb जो है हमारी will उसके बाद not फिर have means will have एक अठा नहीं आएगा उसके बीच में not आएगा then main verb और फिर इसके बाद object तो जैसे मैंने आपको काफी example दे रखी है तो आप इसे अच्छी तरह से समझ सकते हैं और next slide में मैंने आपको इसकी क्या दे रखी है interrogative type interrogative क्या होते हैं हमारे question वाले होते हैं जो sentence वह होते हैं इसमें जैसे मैंने आपको first example दे रखी है will they have helped his friend second will he have made a plan for his studies तो इसमें क्या होता है पहले क्या आएगा हमारी helping verb आएगी इसमें भी negative की तरह helping verb क्या होगी divide हो जाएगी means हमारा will पहले आएगा उसके बाद subject आएगा फिर आएगा have जैसे first example में है will they have तो will they have क्या हो गया will होगी helping verb they हो गया हमारा subject उसके बाद have मतलब will have आपम total लगाते हैं इसमें helping verb और उसके क्या हो जाएगा उसके बीच में आएगा subject हमारा उसके बाद हमारी main verb जो third form यूज़ होगी helped और उसके बाद object his friend जैसे मैंने आपको first में समझाया है तो इसमें क्या है कि मैंने आपको इसके related काफी example दे रखें जिससे आप इसे अच्छी तरह से समझ सकते हैं तो उमीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like जुरूर करें अगर आपने हमारी चैनल को सस्क्राइब ने किया तो सस्क्राइब जुरूर करें